नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC MAKER के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में हम Railway Ntpc exam की एनालिसिस करेंगे, जो दोस्तों आपकी परीक्षा हुई है 27 फरवरी 2021 के डेट में। इस वीडियो में दोस्तों हम फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट के सभी प्रश्नों को देखेंगे, मैथ्स के क्वेश्चन देखेंगे, रीजनिंग के, जीएस के, साइंस के जितने भी क्वेश्चन मिले हैं सभी प्रश्नों के दोस्तों हंड्रेड सही आंसर के साथ देखेंगे। और इस वीडियो में दोस्तों हम आपको ये भी बताएंगे आगामी किसी भी डेट में किसी भी शिफ्ट में आपका एग्जाम है तो आप कौन से कौन से टॉपिक को अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए और कौन से कौन से टॉपिक से ज्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ताकि आप टॉपिक को प्रिपेयर करके एग्जाम को अच्छे से पास कर जाएं। तो आइए दोस्तों देखते हैं पहले शिफ्ट फर्स्ट का क्वेश्चन। देखिएगा दोस्तों, पहले हम शिफ्ट फर्स्ट के क्वेश्चन देखेंगे, उसके बाद से दोस्तों सेकंड शिफ्ट के क्वेश्चन देखेंगे। और ध्यान दीजिएगा दोस्तों, प्रश्नों को नोट जरूर करिएगा, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में भी है। टेलीग्राम को अगर आप ज्वाइन कर लेंगे तो इसकी पीडीएफ हम वहां पर दे देंगे, पीडीएफ को डाउनलोड करके भी एक बार अच्छे से पढ़ लीजिएगा। और इसके पहले की सारी पीडीएफ दोस्तों हम टेलीग्राम पे दे दिए हैं। तो देखिएगा पहला क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, हमेशा ये प्रश्न पूछा जाता है, रेलवे में नहीं दोस्तों बल्कि अदर एग्जाम में भी ये प्रश्न बार बार पूछा जाता है, रेलवे में भी ये प्रश्न कई बार रिपीट हो चुका है। देखिए प्रीवियस ईयर के पेपर से लिया गया क्वेश्चन है। प्रश्न है दोस्तों, फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की थी? सुभाष चंद्र बोस ने की थी। देखिए प्रीवियस ईयर के पेपर से ज्यादातर क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं, हम आपको शुरू से ही कह रहे हैं प्रीवियस ईयर के पेपर जरूर तैयार कर लीजिए या SSC MAKER की जो E-book लॉन्च है उस E-book को लेकर पढ़ लीजिए। दोनों में एक काम आप जरूर करके जाइए, एग्जाम में बहुत अच्छे आपके स्कोर आएंगे। ठीक है, देखिए चलिए आगे देखिएगा, ये क्वेश्चन याद रखिएगा, फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की थी? सुभाष चंद्र बोस ने की थी। हमेशा पूछा जाता है प्रश्न, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन है, विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? वर्ल्ड हिंदी दिवस बोल रहा है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, विश्व हिंदी दिवस। तो ये है दोस्तों प्रत्येक वर्ष 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है, याद रखिएगा। और भारत में दोस्तों हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? प्रत्येक वर्ष 14 सितंबर को। ठीक है, 14 सितंबर, ये भी याद रखिएगा। ठीक है, ये भी पूछा जाता है भारत वाला। और विश्व हिंदी दिवस बोलेगा तो 10 जनवरी। दोनों प्रश्नों को याद रखिएगा, दोनों प्रश्न इंपॉर्टेंट है और दोनों हमेशा रिपीट होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, प्रश्न पूछा गया है बांग्लादेश कब स्वतंत्र हुआ था? तो दोस्तों बांग्लादेश 26 मार्च 1971 को स्वतंत्र हुआ था, याद रखिएगा, रिपीटेड प्रश्न है। आगे देखिएगा, अगला क्वेश्चन दोस्तों पूछा गया है, इरडा IRDA का फुल फॉर्म क्या है? जो इरडा है ना, IRDA, इसका फुल फॉर्म, तो दोस्तों इसका फुल फॉर्म होता है insurance regulatory and development authority. क्या होता है दोस्तों? Insurance regulatory and development authority होता है इरडा का फुल फॉर्म IRDA का। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आप इसे जरूर याद रखिएगा, हमेशा ये प्रश्न पूछा जाता है। ठीक है, ज्यादातर प्रश्न क्या है दोस्तों, रिपीटेड है, पूछे गए प्रश्न ही पूछे जा रहे हैं। तो आप लोग प्रीवियस ईयर के पेपर जरूर तैयार करिए या SSC MAKER की E-book को लेकर आप जरूर पढ़िए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका आंसर आप सबको पता होगा। आरबीआई का फुल फॉर्म क्या है? आरबीआई का फुल फॉर्म तो आप सबको पता है, reserve bank of India RBI का फुल फॉर्म। ठीक है, ये तो पता ही होगा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार रिपीट किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, पूछा गया है आईएमएफ के अध्यक्ष कौन है? आईएमएफ के अध्यक्ष कौन है? ये रिपीटेड क्वेश्चन है, पिछले दिन भी क्वेश्चन आया था और फिर से ये क्वेश्चन रिपीट किया। प्रश्न क्या है, आईएमएफ के अध्यक्ष कौन है? तो क्रिस्टालिना जॉर्जीवा आईएमएफ के अध्यक्ष है। कौन है दोस्तों? क्रिस्टालिना जॉर्जीवा, नाम इनका याद रखिएगा, ठीक है। और एक बात और बता दूं दोस्तों, SSC MAKER की जो E-book है उसे आप लेके जरूर पढ़िए, वो आपके अदर एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है। आइए E-book के थोड़ी सी बारे में जानकारी हम आपको दे दें, उसके बाद से दोस्तों हम नेक्स्ट क्वेश्चन आपको कराते हैं। देखिए दोस्तों, SSC MAKER द्वारा ये लॉन्च की गई स्पेशल E-book है जो Railway Ntpc GROUP D और आपके अदर एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस E-book में दोस्तों हम आपको बता दें 1500 प्लस क्वेश्चन है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है, उन्हीं प्रश्नों को इस E-book में शामिल किया गया है। इन 1500 प्लस क्वेश्चन में आपको मिलेगा क्या दोस्तों, साइंस के 20 सेट, जनरल अवेयरनेस के 20 सेट, जीएस के ऑनलाइनर 25 सेट, मैथ्स के 110 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और रीजनिंग के 100 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। दोस्तों मैथ्स और रीजनिंग फुल डिटेल वे में स्टेप बाय स्टेप सॉल्व किया गया है, आपको समझने में कहीं पे भी समस्या नहीं होगी। E-book को दोस्तों लेंगे कहां से, इसका लिंक दोस्तों हम नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए, कमेंट बॉक्स में भी लिंक है, कहीं पे भी क्लिक करके इस E-book को जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। E-book की कीमत मात्र फोर्टी नाइन रुपीज है। अगर आपको डाउनलोड या पेमेंट करने में किसी प्रकार की समस्या भी होती है तो दोस्तों SSC MAKER का कस्टमर केयर नंबर है, नंबर है दोस्तों seven zero eight zero one zero eight triple five. आप इस नंबर पर कॉल करके बात भी कर सकते हैं। दोस्तों ये अब तक की बेस्ट E-book है क्योंकि इसमें प्रीवियस ईयर के सारे इंपॉर्टेंट और रिपीटेड प्रश्न शामिल है जो आपके बार बार परीक्षाओं में रिपीट हो रहे हैं। तो इसे दोस्तों एक बार लेके आप जरूर पढ़िए, आपके एग्जाम में एक से दो दिन का भी टाइम है तो इसे आप लेके अच्छे से पढ़ सकते हैं क्योंकि इसमें सिलेक्टेड क्वेश्चन ही है जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसे एक बार आप जरूर पढ़िए। आइए दोस्तों देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए दोस्तों आपका अगला क्वेश्चन ये रहा, सातवां क्वेश्चन। सातवां क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हमेशा पूछा जाता है और इसका आंसर आप सबको पता भी होगा। प्रश्न है, गुरुत्वाकर्षण का नियम किसने दिया था? तो न्यूटन ने, ठीक है। गुरुत्वाकर्षण का नियम किसने प्रतिपादित किया था या किसने दिया था? तो न्यूटन ने दिया था, याद रखिएगा, हमेशा ये रिपीट होता है प्रश्न। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, याद रखिएगा प्रश्न ये, ये प्रश्न पिछले दिन भी आया था शायद। क्वेश्चन है, नदी को कितने भागों में वर्गीकृत किया जा सकता है? तो दोस्तों जो भारत की नदियां है उसको चार भागों में वर्गीकृत किया जा सकता है। कि कौन कौन से भाग है दोस्तों हम आपको बता दें, पहला हिमालय की नदियां, दूसरा प्रायद्वीपीय नदियां और तीसरा तटवर्ती नदियां और चौथा दोस्तों जो है अंतःस्थलीय प्रवाह क्षेत्र की नदियां। ये चार भागों में हम इसे वर्गीकृत कर सकते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हो सकता है आगामी किसी दिन में प्रश्न फिर से रिपीट कर जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, रीजनिंग का आया है दोस्तों, श्रृंखला का क्वेश्चन। श्रृंखला में अगला संख्या क्या होगा, सिंपल क्वेश्चन पूछा जा रहा है रीजनिंग और मैथ, ठीक है। टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना है, हम आप लोगों के लिए क्रैश कोर्स भी कराए हैं, क्रैश कोर्स वाला वीडियो आप लोग पूरा कंप्लीट करके जाइएगा, अच्छे से एग्जाम को पास करेंगे। देखिए क्वेश्चन ये है दोस्तों, तीन आठ अठारह तैंतीस क्वेश्चन मार्क, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क पे कौन सी संख्या होगी आपको ये बताना है। तो देखिए ज्यादा कुछ नहीं करना है, तीन से आठ हुआ, आठ से अठारह हुआ, अठारह से तैंतीस, उसके बाद क्वेश्चन मार्क। तो देखिए कितना बढ़ा, तीन से आठ हुआ ना, कितना बढ़ा दोस्तों, पांच बढ़ा। आठ से अठारह हुआ ना, कितना बढ़ा, दस बढ़ा। ध्यान दीजिएगा।
अठारह से तैंतीस हुआ, कितना बड़ा? पंद्रह बड़ा। तो देखिए पाँच से दस, पाँच पाँच दस, पाँच पंद्रह, पाँच बीस, अब कितना बढ़ेगा? बीस। तैंतीस में दोस्तों बीस जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों? फिफ्टी थ्री, तिरपन होगा। यानी क्वेश्चन मार्क पे क्या होगा? फिफ्टी थ्री होगा, यानी तिरपन होगा। यही आपका आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं आप इस प्रश्न को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। देखिए मैथ्स और रीजनिंग सिंपल आ रहे हैं, बस आपको करना क्या है, प्रैक्टिस करके जाना है, प्रीवियस ईयर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को पढ़ के जाना है या E-book को पढ़ के जाना है, ठीक है। अच्छे से जाइए, एग्जाम बहुत ही बेहतर आपका होगा। देखिए अगला क्वेश्चन है, देखिए लंबाई के हिसाब से इस टाइप से दिया था क्वेश्चन, और ऐसे प्रश्न तो हम आपको पहले भी कराए हैं, क्रैश कोर्स में भी कराए हैं। देखिए क्वेश्चन ये है दोस्तों, ए का कद छोटा है बी से परंतु सी से लंबा है, डी का कद छोटा है ए से परंतु सी से लंबा है तथा ई का कद छोटा है बी से किंतु ए से लंबा है, तो सबसे छोटा कद किसका है? देखिए दोस्तों ऐसे क्वेश्चन कभी भी आए तो जो छोटा बड़ा का सिंबल होता है दोस्तों, इससे आप सॉल्व ना करिएगा, ठीक है। इससे करेंगे तो आपको क्या होगा, कंफ्यूजन होगा। हम आपको बता रहे हैं बहुत आसान तरीका, डायरेक्ट आंसर आएगा। कैसे कैसे करना है, छोटे बड़े जो भी रहे, जो बड़ा रहेगा हम उसको ऊपर लिखेंगे, जो छोटा रहेगा उसको हम नीचे लिखेंगे, जो सबसे बड़ा होगा उसको हम सबसे ऊपर, जो सबसे छोटा होगा उसको हम सबसे छोटे लिखेंगे, ठीक है। इस प्रकार से अगर लिखेंगे तुरंत आंसर आ जाएगा। देखिए कैसे लिखना है, हम आपको बता रहे हैं, अच्छे से देखिएगा। बोल रहा है ए का कद छोटा है बी से, किसका कद छोटा है दोस्तों? ए का कद किससे छोटा है दोस्तों? ए का कद बी से छोटा है, तो हम क्या कर देंगे, बी के नीचे लिख देंगे। परंतु सी से लंबा है, बोल रहे ए का कद छोटा है बी से परंतु सी से लंबा है, ए सी से लंबा है यानी सी के ऊपर होगा, यानी सी से छोटा होगा, समझ रहे हैं। चलिए आगे बोल रहे हैं डी का कद छोटा है ए से, डी का कद छोटा है ए से परंतु सी से लंबा है। डी जो है दोस्तों देखिए यहां पे बोल रहे हैं डी का कद छोटा है ए से, डी यहां पे होगा, ए से छोटा है, देखिएगा ध्यान दीजिएगा, परंतु सी से लंबा है तो सी के ऊपर होगा, यानी कि यहां पे बीच वाले लाइन पे होगा, समझ रहे हैं ना, डी क्लियर है। आगे देखिएगा बोल रहे तथा ई का कद छोटा है बी से किंतु ए से लंबा है। ई जो है दोस्तों किससे छोटा है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा बी से, तो ई यहां बीच में हो जाएगा, किंतु ए से लंबा है तो ए के ऊपर होगा, यानी ए और बी के बीच में होगा। यहां तक क्लियर है। बोल क्या रहा है दोस्तों, तो सबसे छोटा कद किसका है बताइए, सबसे छोटा कौन होगा? जो सबसे नीचे होगा। सबसे नीचे कौन है दोस्तों, सी है, तो यही आपका आंसर हो जाएगा, सी सबसे छोटा, और सबसे बड़ा बोलेगा तो बी, ठीक है, लेकिन पूछा है छोटा, छोटा वाला है सी, यानी आंसर क्या होगा, सी। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं आप इस प्रश्न को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, ये 11 नंबर का क्वेश्चन है, मैथ का क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है, बहुत आसान तरीका बता रहा हूं सॉल्व करने के लिए, पेन उठाने की भी आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। देखिए सिंपल तरीका क्या है, प्रश्न देखिएगा, पहले ध्यान से पढ़िएगा प्रश्न। प्रश्न है दोस्तों, ए, बी तथा सी किसी कार्य को क्रमशः पाँच, दस तथा पंद्रह दिनों में पूरा कर सकते हैं। ए, बी तथा सी ने साथ मिलकर उस कार्य को पूरा करने के लिए आठ हज़ार आठ सौ रुपए लिए। बी का हिस्सा रुपए में कितना होगा? तो दोस्तों जब कभी भी क्वेश्चन आए इस तरह से और रुपए दिया हो हिस्सा पूछे तो आप डेली इन लोगों का कार्य क्षमता निकालेंगे, यानी कि इन लोगों की जो इफिशियंसी है कार्य करने की वो क्या है, वो जिस रेशियो में ये काम कर रहे हैं उसी रेशियो में इनको पैसा भी मिलेगा। कहने का मतलब है दोस्तों ए किसी कार्य को पांच दिन में, बी क्या है दस दिन में और सी पंद्रह दिन में। तो पांच दस पंद्रह का एलसीएम निकालेंगे। पांच दस पंद्रह का एलसीएम क्या होगा तीस, यानी तीस यूनिट कार्य है। ए पांच दिन में कर रहा है तो एक दिन में कितना करेगा, पांच छह के तीस, तभी तो छह दिन में पूरा करेगा, यानी एक दिन में छह यूनिट काम करेगा। बी दस दिन में कर रहा है तो तीस यूनिट के लिए दस दस तिहाई तीस, यानी ध्यान दीजिएगा एक दिन में ये तीन यूनिट काम करेगा, तभी ये दस दिन में पूरा काम समाप्त कर लेगा। और सी है पंद्रह, तो पंद्रह दुना के तीस, एक दिन में ये दो यूनिट काम करेगा। ठीक है, तो यानी काम देखिए किस रेशियो में कर रहे हैं दोस्तों, six is to three is to two के रेशियो में ये काम कर रहे हैं। ठीक है, जब इस रेशियो में ये काम कर रहे हैं तो इसी रेशियो में पैसा भी बटेगा। ठीक है, इसी रेशियो में पैसा भी बटेगा। किसका हिस्सा पूछ रहा है, बी का हिस्सा पूछ रहा है। बी किस रेशियो में काम कर रहा है, तीन के रेशियो में काम कर रहे हैं। टोटल रेशियो क्या है दोस्तों, छह तीन दो, छह तीन दो जोड़िए, छह तीन नौ दो ग्यारह, ग्यारह रेशियो में दोस्तों तीन रेशियो कर रहा है। और टोटल रुपए क्या है दोस्तों, आठ हजार आठ सौ, यही है ना, बस यही आंसर हो जाएगा। ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, आठ सौ, आठ तरीके चौबीस, आंसर क्या होगा दोस्तों, चौबीस सौ रुपए। बी का हिस्सा क्या होगा, चौबीस सौ। ए का पूछेगा तो छह बटा ग्यारह गुने अट्ठासी सौ करेंगे, सी का पूछेगा तो दो बटा ग्यारह गुने अट्ठासी सौ करेंगे, बी का पूछा है तो तीन बटा ग्यारह गुने अट्ठासी सौ। समझ रहे हैं ना, अनुपात बटा अनुपातिक योग होता है, ये चीज तो आपको क्लियर होगा, ये सारे चीजें हम आपको पढ़ाए भी हैं। तो आंसर क्या होगा दोस्तों, बी का हिस्सा चौबीस सौ रुपए होगा। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं आप इस प्रश्न को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। और एक बात और बता दूं, क्वेश्चन आपको अच्छे लग रहे हैं, समझ में आ रहे हैं दोस्तों, तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, अभी तक नहीं किए हैं तो शेयर भी फटाफट कर दीजिए। फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम जितने भी दोस्तों आपके पास स्टडी रिलेटेड ग्रुप है। और जो नए स्टूडेंट अभी तक नहीं जुड़े हैं तो दोस्तों आप चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को भी दोस्तों जरूर ऑन कर लीजिएगा, ताकि आगामी आपके एग्जाम के लिए हम जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियो दे उसकी आपको नोटिफिकेशन मिले। तो इस चैनल से दोस्तों जरूर जुड़िए, इस चैनल से आपको बहुत लाभ मिलेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन कई बार रिपीट कर चुका है और ऐसे क्वेश्चन हमेशा पूछे जा रहे हैं। ठीक है, सिंपल होते हैं, पेन उठाने की भी जरूरत नहीं है। प्रश्न देखिएगा, प्रश्न है दो संख्याओं का गुणनफल 1280 तथा उनका महत्तम समापवर्तक 8 है। संख्याओं का लघुत्तम समापवर्त होगा, यानी कि एलसीएम पूछ रहा है। अब देखिए ऐसे प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए हम आपको पहले भी फॉर्मूला बताए थे। क्या दोस्तों फॉर्मूला बताए थे? एलसीएम गुने एच सी एफ, ठीक है, ये फॉर्मूला बताए थे, एलसीएम गुने एच सी एफ बराबर पहली संख्या गुने आखिरी संख्या यानी दूसरी संख्या, ये बताए थे। दो संख्याओं का गुणनफल दिया है यानी पहली संख्या गुने दूसरी संख्या 1280 यानी 1280 दिया है, और उनका महत्तम समापवर्तक दोस्तों दिया है 8 यानी एच सी एफ 8 दिया है, और पूछ क्या रहा है, उनका एलसीएम पूछ रहा है, यही पूछ रहा है। तो एलसीएम बराबर दोस्तों होगा क्या बताइए, एलसीएम बराबर 1280 है और गुने में 8 है, बराबर उधर जाएगा तो भाग में हो जाएगा, तो 1280 बटा क्या हो जाएगा 8, 8 से कट जाएगा, आठ एक आठ, आठ छह के अड़तालीस, जीरो, ठीक है, यानी एलसीएम बराबर दोस्तों होगा क्या 160, यही एलसीएम हो जाएगा, यानी लघुत्तम समापवर्तक क्या होगा 160 होगा। क्या इसके लिए आपको पेन उठाने की जरूरत है? बिल्कुल भी नहीं है, बस हम आपको समझाने के लिए इतना लिखे हैं ताकि आप अच्छे तरीके से समझ जाएं। आपको बस करना क्या है दोस्तों, 1280 को 8 से भाग ही तो करना है, डायरेक्ट आंसर देते 160। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं आप इस प्रश्न को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, सेकंड शिफ्ट में देखिएगा, और जो क्वेश्चन आपके दोस्तों रह गए हैं, बच गए हैं, उसको हम टेलीग्राम पे दे देंगे, ठीक है। तो टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम को ज्वाइन किए रहेंगे तो वहां पे हम समय समय पे पीडीएफ भी प्रोवाइड करते रहेंगे जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे आपके एग्जाम के लिए, ठीक है। तो ज्वाइन करिए, उससे भी आपको लाभ मिलेगा। देखिए सेकंड शिफ्ट में कौन कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं, उसका सही आंसर क्या होगा हम आपको बता रहे हैं, पहले ध्यान दीजिएगा। प्रश्न है, महिला किसान दिवस कब मनाया जाता है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और नया क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है, महिला किसान दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष 15 अक्टूबर को दोस्तों महिला किसान दिवस मनाया जाता है। याद रखिएगा, हो सकता है आगामी किसी प्रश्न में प्रश्न फिर से रिपीट हो जाए। ये दोस्तों हम आपको बता दें दोस्तों, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट और मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है, ये हमेशा एग्जाम में आता है। प्रश्न क्या है दोस्तों, अस्थायी बंदोबस्त किसने लागू किया था? तो दोस्तों अस्थायी बंदोबस्त लॉर्ड कॉर्नवालिस ने लागू किया था। कब लागू किया था दोस्तों? 22 मार्च सत्रह सौ तिरानवे को। कब दोस्तों? 22 मार्च सत्रह सौ तिरानवे, ठीक है। प्रश्न को आप जरूर याद करिएगा, ठीक है। सभी प्रश्नों को नोट भी किया करिए, टेलीग्राम को ज्वाइन करके पीडीएफ भी डाउनलोड करके अच्छे से पढ़ा करिए। क्वेश्चन ये है, अनुच्छेद 43 बी किससे संबंधित है, यानी अनुच्छेद 43 बी किससे संबंधित है? तो सहकारी समितियों से संबंधित है। और ये दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी प्रश्न हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है, तो आप इसे भी अभी याद कर लीजिए। प्रश्न क्या है, अनुच्छेद 43 बी किससे संबंधित है? तो सहकारी समितियों से संबंधित है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है, हमेशा दोस्तों ये एग्जाम में पूछा जाता है। प्रश्न क्या है दोस्तों, ध्यान दीजिए, पहले प्रश्न को कभी भी आप क्या करिए, अच्छे से पढ़िए। पूछा है विश्व की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? तो दोस्तों विश्व की सबसे बड़ी नदी नील नदी है, ध्यान दीजिएगा। लेकिन प्रश्न में ऐसे नहीं आया था, प्रश्न इस टाइप से आया था, विश्व की सबसे बड़ी नदी पानी के घनत्व, जो घनत्व के आधार के यानी घनत्व के हिसाब से सबसे बड़ी नदी कौन सी है, तो वो है दोस्तों अमेजन नदी, ठीक है। डेंसिटी समझ रहे हैं ना, घनत्व डेंसिटी समझ रहे होंगे, तो ये चीज समझिएगा, ठीक है। पूछा था विश्व की सबसे बड़ी घनत्व के अनुसार यानी घनत्व के हिसाब से सबसे बड़ी नदी कौन सी है, तो वो है दोस्तों अमेजन, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों हम आपको बता दें, और ये जो नील नदी है ये क्या है, बड़ी नदी है। लेकिन यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, सबसे बड़ी जो नदी है पानी के घनत्व के हिसाब से वो कौन है दोस्तों, अमेजन नदी है, याद रखिएगा। तो इसका आंसर क्या होगा, आपके जो क्वेश्चन आज के डेट में आया था उसका आंसर होगा अमेजन, ठीक है। काफी इंपॉर्टेंट है, इसे आप जरूर याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, मोस्ट रिपीटेड और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर के पेपर से लिया गया क्वेश्चन है। प्रश्न है, सविनय अवज्ञा आंदोलन कब शुरू हुआ था? तो दोस्तों सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 में शुरू हुआ था, याद रखिएगा, हमेशा यह प्रश्न पूछा जाता है। चलिए आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। छठा क्वेश्चन क्वेश्चन है विंस्टन चर्चिल, देखिएगा विंस्टन चर्चिल को किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया था? तो दोस्तों विंस्टन चर्चिल को साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, हमेशा प्रश्न पूछा जाता है, इसे भी दोस्तों आप लोग जरूर याद रखिए। और एक बात और बता दूं दोस्तों, दोस्तों आप सबके लिए Railway Ntpc GROUP D और अदर एग्जाम, आपके जो यूपी के एग्जाम है, यूपीएसआई, यूपी ट्रिपल एस के जो भी एग्जाम है, उसके लिए एक चैनल बनाया गया है, लिंक जिसका नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, कमेंट बॉक्स में भी है, सेकंड चैनल के नाम से। उस चैनल से दोस्तों आप लोग जरूर जुड़ जाइए। उस चैनल पे दोस्तों डेली के क्वेश्चन कराए जा रहे हैं, यानी स्टैटिक के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए जा रहे हैं, और जो ट्रेंडिंग टॉपिक है करंट अफेयर के वो सारे टॉपिक कवर कराए जा रहे हैं। तो उस चैनल से भी जुड़ के आप लोग लाभ जरूर उठाइए। उस चैनल पे काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर कराए जा रहे हैं, ठीक है। तो उसका लिंक कहाँ है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, कमेंट बॉक्स में, ठीक है। उस चैनल से जुड़ के आप लोग लाभ जरूर उठाइए। अभी हम आप लोगों को क्रैश कोर्स के बारे में भी जानकारी देते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, ये सात नंबर का क्वेश्चन है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमेशा दोस्तों ये प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है। प्रश्न क्या है दोस्तों, संवाद कौमुदी के संपादक कौन है? संवाद कौमुदी के संपादक कौन है? राजा राम मोहन राय संवाद कौमुदी के संपादक है, ठीक है। अब यहाँ पे क्वेश्चन हम आपको बता दें, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस प्रश्न को आप नोट जरूर करिए जितने भी क्वेश्चन कराए हैं, और इसकी पीडीएफ दोस्तों आप लोग टेलीग्राम से डाउनलोड कर लीजिएगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में। आइए आपको थोड़ी सी दोस्तों हम जानकारी दे दें क्रैश कोर्स के बारे में, जो नए स्टूडेंट है थोड़ा ध्यान देंगे। देखिए दोस्तों, आप लोग SSC MAKER चैनल पे हैं, प्लेलिस्ट में जाएंगे तो रेलवे रीजनिंग क्रैश कोर्स के नाम से प्लेलिस्ट बना है जिसमें 38 वीडियोस हैं। रेलवे मैथ क्रैश कोर्स के नाम से प्लेलिस्ट बना है, इसमें भी 38 वीडियोस हैं। ये वीडियोस दोस्तों आपके रेलवे के सिलेबस के अकॉर्डिंग है। जिस प्रकार से आपके सिलेबस में दोस्तों चैप्टर दिया उस प्रकार से चैप्टर बाय चैप्टर दोस्तों हम सभी चैप्टर को इस क्रैश कोर्स में सम्मिलित किए हैं और अच्छे तरीके से समझाए हैं, पूरे प्रीवियस ईयर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी कराए हैं। तो एग्जाम से पहले दोस्तों इस क्रैश कोर्स को जरूर देख लीजिएगा। आप लोगों की डिमांड भी थी कि सर फ्री में क्रैश कोर्स चलाइएगा, तो फ्री में क्रैश कोर्स है दोस्तों, और इसका लाभ आप लोग जरूर उठाइए, क्योंकि क्रैश कोर्स में सारे आपके सिलेबस कंप्लीट है और सिलेबस से ही क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो वो अच्छी बात है, आपके क्वेश्चन यहीं से पूछे जा रहे हैं और आपके एग्जाम में बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे। आप क्रैश कोर्स देख लीजिएगा। इसके साथ ही साथ दोस्तों हम प्रैक्टिस सेट की भी प्लेलिस्ट बनाए हैं, उसे भी देख लीजिएगा। और दोस्तों ये जरूर बताइएगा वीडियो आपको कैसा लगा, कमेंट करके बताइए। अच्छा लगा है लाइक शेयर कर दीजिए। चैनल पर नए हैं चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिएगा, ताकि आगामी एग्जाम के लिए हम जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियो दें उसकी आपको नोटिफिकेशन मिले, ठीक है।
और दोस्तों इस E-book को लेकर आप जरूर पढ़ लीजिएगा, E-book भी आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में और भी इंपॉर्टेंट प्रश्नों के साथ, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।